असलाम अलेकुम स्टूडेंट्स मेरा नाम अम्मार मुजाहिद है और आज के इस लेक्चर में हम अक्ससाइज 2.2 के next 6 questions solve करेंगे 31 से 36 सक लास्ट लेक्चर की तरह यहाँ पर भी हमारे पास functions given है quotient की form में divide हो रहे हैं तो हमने इनकी limits evaluate करनी है let's start with question number 31 जिसमें limit x approach is 1 है x की power minus 1 minus 1 divided by x minus 1 अब देखें अगर आप directly इसमें limit put करते हैं जो के 1 है basically तो उपर 1 की power minus 1 minus 1 divided by 1 minus 1 तो यह आपके पास 0 over 0 form बन रही है last lecture में भी आप बताया था कि limit का हरगी थी यह मतलब नहीं होता कि आपने function को उस number पर evaluate करना है ठीक है? limit का मतलब होता है कि आपने यह check करना है कि जैसे जैसे आप उस number के करीब जा रहे है function किस number की तरफ जा रहे है right? so यह check करने के लिए यह हरगी जाजमी नहीं है कि आप as it is function में वो point put करते है हाँ अगर आपका function continuous है अभी यह खेर टरम आपके रिशाइद नहीं होगी आपके function में वो number put करने से कोई problem नहीं आ रही कोई finite number आ रहा है तो that's fine आप कर सकते हैं लेकिन अगर आपके पास zero over zero form या फिर कुछ और forms भी हैं जैसे infinity over infinity है और इसके लाबा भी कुछ forms है जो आगे जाकर हम discuss करेंगे इन्हें बोला जाता है indeterminate forms तो जब ऐसी situation आ जाए तो आपको अपने function को कुछ simplification करना पड़ती है then simplification के बाद फिर आप उसमें limit put कर सकते हैं तो इस case में भी पिर हम वही काम करेंगे तो उसके लिए आप अगर numerator में देखें तो power में minus 1 आ रही है तो इसको आप 1 over x लिख सकते हैं ठीक है so we have limit x approaches 1 x की power minus 1 divided by minus 1 whole divided by x minus 1 so this is equal to limit x approaches 1 x की power minus 1 की जगा आ जाएगा 1 over x minus 1 divided by x minus 1 all right अब उपर LCM ले दिये तो यह आ जाएगा limit x approaches 1 तो यह LCM आ जाएगा आपके पास x उपर 1 minus x multiply 1 is 1 minus x right divided by x minus 1 ठीक है उपर है 1 minus x sorry और नीचे है x minus 1 तो simply limit x approaches 1 यह x आपका नीचे जाके इसके साथ multiply हो जाएगा ठीक है यह बनेगा 1 minus x divided by x multiply x minus 1 ठीक है ना तो अब आप क्या कर सकते हैं अपने denominator में से या denominator में से minus common ले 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 तो यह दोनों term same हो जाएगी x approaches 1 उपर से minus common ले तो बनेगा x minus 1 divided by x times x minus 1 तो यह cancel out हो जाएगी same time हो बाकी बचेगा minus 1 over x limit x approaches 1 और साथ में minus 1 by x अब आप limit लगा सकते हैं इसमें one put की लिए इसकी जगाँ पर तो यह बनेगा minus 1 over 1 which is equal to minus 1 तो इस function की limit आ रही है minus 1 जैसे जैसे आप 1 के करीब जा रहे हैं आपका यह given function है यह minus 1 के करीब जा रहे है ठीक है आपके next question में भी कुछ similar situation है यह यह नि फ्रेक्शन के अंदर fraction आ रहा है देखें आप मैं x के लिए पर 0 लगाता हूँ नहीं यहाँ पर आप रफली करके देख सकते हैं तो 0 minus 1 minus 1 बनेगा overall minus 1 हो जाएगा यह overall बनेगा 1 तो minus 1 plus 1 0 नीचे भी 0 है तो again हमें इसके साथ कुछ simplification करने की ज़रूरत है तो limit x approach is 0 उपर चलें एक मरतबा वैसे आप लिख सकते हैं as it is लिख लें 1 over x minus 1 plus 1 over x plus 1 whole divided by x अब आप उपर ज़रा LCM लिए limit x approach is 0 आपके पास numerator में जो दो functions हैं उनमें LCM लीजिए तो वो आपके पास आ जाएगा x minus 1 and x plus 1 दोनों आ जाएगे product में ठीक है? Alright So LCM तो आपके पास आ गया उपर term कौन सी आएगी? x minus 1 cancel out हो जाएगे x plus 1 बचेगा उपर plus sign और x plus 1 यहां से cancel out होके उपर आ जाएगे x minus 1 Is it right? Yes ठीक है मेरे ठीक है वैसे हाँ divided by x तो देखें आपके पास यहां से plus 1 and minus 1 0 बन जाएगा cancel out हो जाएगे x plus x 2x आ जाएगा और यह x minus 1 x plus 1 इस x की जगह पर आ जाएगा So we have limit x approach is 0 divided by x as it is और यह जो denominator है यह जो इनिशी जाएगे x के साथ multiply हो जाएगा x minus 1 x plus 1 और उपर बज़ेगा x plus x 2x अब आप यहां से इनको cancel out कर सकते हैं x को और बाकी बचेगा आपके पास limit x approach is 0 function है 2 divided by x minus 1 and x plus 1 अल राइट अब आप 0 लगा सकते हैं इसमें तो यह बनेगा 2 divided by numerator में अलग से limit होती है वैसे rule यही कहता है कि फिर denominator में अलग से होती है तो नीचे बनेगा 0 minus 1 multiply 0 plus 1 तो minus और यह plus multiply होकर minus बनेगा और यह 2 है तो इसका मतलब है इसका answer हमारे पास बन रहा है minus का 2 ठीक है ओके next question हमारे पास है 33 जिसमें u की power 4 minus 1 उपर है और u की power 3 minus 1 आपके पास नीचे आ रहा है तो once again इस पर भी हम कुछ formulas लगाएंगे जो basic algebra के formulas होते हैं आप elementary classes में सीख चुके हुए है let's see कैसे apply करने है u approaches 1 लेकिए u की power 4 minus 1 को क्या हम लिख सकते हैं u square और इसका whole square minus 1 square लिखा जा सकते हैं और नीचे u cube minus 1 cube this is equal to limit up approach basically कर रहे हैं 1 को अब u square minus 1 square ये बनेगा एक बार minus के साथ बतलब u square minus 1 और एक बार plus के साथ plus 1 और ये नीचे formula बनता है a cube minus b cube ये आप सीखते हैं तो ये इसका answer होता है u minus 1 यनी a minus b ये आप कह सकते हैं और उसके साथ हमारे पास आजएगा u square plus u plus 1 ठीक है further अभी देखें कुछ भी cancel out हमें होता हुआ नहीं नज़रा रहा तो इसमें एक और simplification आपको करने पड़ेगी which is u square minus 1 को दबारा से ज़रा इसको expand करें ये बनेगा u minus 1 u plus 1 ठीक है और ये u square plus 1 as it is आजएगा this divided by u minus 1 and u square plus u plus 1 so u minus 1 u minus 1 cancel out बाकी बचेगा limit u approaches 1 नेव मी रेटर में आजएगा u plus 1 साथ में u square plus 1 divided by u square plus u plus 1 ठीक है तो 1 को approach कर रहे है अब आप limit इसमें लगा सकते हैं तो उपर बले function की अलग limit नीचे बले की अलग limit उपर आजएगा 1 plus 1 नीचे आजएगा 1 square साथ में 1 square plus 1 divided by 1 square plus 1 plus 1 देखें 1 plus 1 2 ये भी 1 plus 1 2 2 multiply 2 is 4 और नीचे बनेगा 3 कौन से आ रहा है 4 by 3 ओके अल राइट नेक्स आ आजएगे question number 34 पे almost similar काम जो भी हम उपर कर के आएं तो इसमें देखिएं हमारे पास आप अगर 2 इसमें directly put करते हैं तो उपर 8 minus 8 0 हो जाएगा नीचे 16 minus 16 0 बन जाएगा तो थोड़ी सी हमें इसमें simplification करनी है basically U नहीं है यह V है matter नहीं करता वैसे तो यह आजएगा V cube minus 8 को लिख सकते हैं 2 cube divided by V की power 4 minus 2 की power 4 ठीक है तो V4 को हम basically चलें खेर देख लेते हैं इसको limit V approaches to A cube minus B cube का वही formula जो भी हम उपर use कर क्या है तो इसका answer होता है जी एक मरतबा A minus B यहनि V minus 2 then V square A square फिर plus B square होगा और इस case में B चुंके हमारे पास 2 है जब आप उसका square करेंगे तो वो आपके पास 4 आ जाएगा ठीक है ना V square plus 4 plus AB जो बनेगा 2V राइट तो यह उपर वाला formula open होगा नीचे वाले में अगर आप देखें तो V की power 4 है ना इसको हम square का square लिख सकते है कुछ इस तरह से minus 2 square का square अब आप A square minus B square वाला formula लगाएंगे तो वो बनेगा V square minus 2 square और V square plus 2 square ठीक है अभी भी खैर कुछ cancel out नहीं हो रहा तो denominator में फर्दर थोड़ा हम उसको पर formula लगाएंगे उसको expand करेंगे V approach is 2 V minus 2 then we have V square plus 4 V plus 2 V sorry 4 V नहीं है just 4 है यह plus 2 V and this divided by V square minus 2 square मतलब V minus 2 and then V plus 2 और उसके साथ में V square plus 2 square यानि 4 तो यह cancel out हो जाएंगे V minus 2 V minus 2 अब आप बाकी में limit लगा दें उपर बनेगा 2 लगाएंगे तो 2 square plus 4 as it is plus 2 V है तो V की जगाँपर 2 आ जाएगा alright and this divided by V plus 2 मतलब 2 plus 2 और V square मतलब 2 square plus 4 ठीक है देख लें कुछ cancel out हो रहा है पर लेड़ सब्टेक्ट कर ले 4 plus 4 plus 4 I think यह 12 बन रहा है और this divided by 4 और यह 4 plus 4 8 तो 4 multiplied is 32 तो cancel out करें इसको 4 के साथ ही ना 4 3 12 होता है ना 4 times 3 is 12 and 4 times 8 is 32 तो इसका अंसर आ रहा है 3 over 8 राइट चलिए अब आज का हम second last question करने लगे हैं 35 जिसमें आपके पास square root x minus 3 है divided by x minus 9 है तो इसको आप rationalize कर सकते हैं मतलब square root आ गया ना तो इसका sign change करके इसको plus करके इसके साथ multiply डिवाइड भी कर सकते हैं तो okay so limit x approaches 9 square root x minus 3 this divided by we have x minus 9 ठीक है x minus 9 तो अभी जो basically हम question कर रहे थे हैं वह formulas उगर open कर रहे थे अब हम इसको थोड़ा rationalization करेंगे limit x approaches 9 square root x minus 3 3 divided by x minus 9 तो खेर वैसे हम कुछ और भी कर सकते हैं एक से ज़्यादा तरीक हैं इसको solve करने के चलें rationalization ही कर लेते हैं x minus 9 को आप लिख सकते हैं square root x का square minus 3 square लिख सकते हैं इसको नीचे वाली term को just लिखा जा सकते हैं तो इसके लिए minus ba plus b वाला formula लगाएं square root x minus 3 उपर से cancel out होगा बाकी बढ़ेगा square root x plus 3 उसमें limit लगा लें तो हम इसका sign ज़रा change करके द्रम्यान वाला multiply divide कर रहे हैं तो यह बनेगा x plus 3 square root x plus 3 तो limit x approach is 9 उपर देखें a minus b a plus b वाला formula लगा a square करेंगे na square root x का square तो वो x ही बनेगा minus 3 square 9 आ जाएगा this divided by x minus 9 and square root x minus 3 बलके plus 3 तो यह minus 9 x minus 9 उपर ने जाएज़ cancel out बाकी जो function बचा उसमें आप limit लगा दे we have limit x approach is 9 1 over square root x plus 3 so 9 put करने से we have 1 over square root 9 plus 3 9 का square root होता है 3 तो 3 plus 3 is 6 तो answer क्या बना 1 over 6 ओके चलिए आज का last question आज की lecture का और इसमें हमारे पास आ रहा है 4x minus x square divided by 2 minus square root x once again directly limit put करने से उपर नीचे 00 बन रहे है तो कुछ simplification इसके लिए require है 4x minus x square divided by 2 minus square root x देखें इसी को थोड़ा हम ज़रा rewrite करने लगे है limit x approach is 4 सबसे पहले तो उपर से 4x common ले लीजिए बलके sorry 4x कैसे आएगा खली x सिर्फ x common आ रहा है बाकी बचेगा 4 minus x divided by 2 minus square root x ठीक है अच्छा अब rationalization भी कर सकते हैं इसके sign को change करें simply 2 plus square root x उसे multiply divide कर दें लेकिन अब थोड़ा सा हम method different adopt करने लगे है limit x approach is 4 x अच्छा इसको मैं लिख सकता हूँ x 4 को 2 square और x को लिखा जा सकता है न square root x का square ठीक है divided by 2 minus square root x अब आप इस पर formula लगा दें a minus b a plus b वला यह आ देगा limit x approach is 4 x को फिलाल ऐसी लिखा रहने दें अंदर आ जाएगा 2 minus square root x एक मरतबा और एक मरतबा आ जाएगा 2 plus square root x ठीक है and this divided by 2 minus square root x तो यह same terms उपर नीज़े से cancel out हो गई बाकि हमारे पास बचा limit x approach is 4 एक मरतबा x आ जाएगा और साथ में आ जाएगा 2 plus square root x ठीक है तो अब limit लगा सकते हैं एक सी लिखा पर 4 लगाईए 4 times 2 plus square root 4 square root 4 आप जानते हैं 2 होता है 2 plus 2 is 4 4 multiply 4 is 16 तो इसका जो limit का answer आया वो 16 आ गया ठीक है तो फिर आज के लिए तरह नहीं काफी है अगर कहीं से कोई question क्यों रही हो तो comment section रे पूछ सकते हैं next lecture में हम 37 से लेकर 42 तक जो बाकि इसके questions हैं वो solve करेंगे तो thank you very much